रात भर पानी में भिगोकर खा लें ये 5 चीजें, कभी भी बुढ़ापा नहीं आएगा और आपके शरीर में ताकत का एक नया संचार होगा। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी 5 चीजों के बारे में बताएंगे। यदि आप उनका सुबह खाली पेट यानी कि रात को एक गिलास पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट सेवन करते हैं, बुढ़ापा नहीं आएगा और आपका शरीर हर बीमारी से, हर रोग से बचा रहेगा। आपके शरीर की इम्यून पावर बहुत अधिक बढ़ जाएगी और आप हमेशा स्वस्थ बने रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं कि वो 5 चीजें हैं कौन-कौन सी जिनका आपने हर रोज पानी में भिगोकर सुबह खाली पेट सेवन करना है। और फिर मैं लास्ट में ये भी आपको बताऊंगा कि मैं कैसे सेवन करता हूं इनका, ताकि आप भी उस तरीके से सेवन करना चाहें तो आप भी कर सकते हैं। दोस्तों, सबसे पहली चीज है अलसी। दोस्तों, अलसी के बारे में तो हम सभी जानते हैं। अलसी में ओमेगा 3 पाया जाता है जो कि हमें हृदय रोगों से बचाता है। दोस्तों, अलसी madhumeh रोग में भी बेहद अधिक फायदेमंद है, जो cholesterol, ब्लड प्रेशर और हृदय गति को सामान्य बनाए रखती है। अलसी में omega 3, fibre, selenium, potassium, lignan, vitamin B, magnesium और जिंक तत्व पाए जाते हैं, जो इसे अपने आप में ही एक सुपर फूड बनाते हैं। अलसी एंटीऑक्सीडेंट और फाइटोकेमिकल से भरपूर है, जो त्वचा पर झुर्रियां नहीं आने देती। यानी यदि आप अलसी का हर रोज सेवन करेंगे तब आपकी त्वचा पर कसाव रहेगा, एक नया ग्लो आएगा। इसका उचित मात्रा में नियमित सेवन करने से आपका शरीर हमेशा स्वस्थ और सुंदर बना रहता है। दोस्तों, अलसी के सेवन से आपका मोटापा भी कंट्रोल होता है और आयुर्वेद में तो अलसी को हर तरह की बीमारी का इलाज बताया गया है। अब जानते हैं कि इसका सेवन आपने करना कैसे है। दोस्तों, आपने करना क्या है कि एक गिलास पानी लेना है और रात में उसमें एक चम्मच अलसी को भिगोकर आपने रख देना है और सुबह खाली पेट आपने उस पानी को भी पी लेना है और उन अलसी के बीजों को भी चबा चबा कर खा लेना है। अब जो दूसरी चीज इसमें है वो है दोस्तों khas khas. दोस्तों, khas khas के फायदों के बारे में भी आप जानते ही होंगे, क्योंकि यह हमारे शरीर के लिए एक रामबाण औषधि है और यदि हम इसका सेवन हर रोज करते हैं तो हमारे शरीर के अंदर सांड जैसी ताकत आ जाती है। इसका इस्तेमाल कब्ज जैसी समस्या से लेकर कैंसर जैसी घातक बीमारियों के इलाज में भी किया जाता है। छोटे-छोटे बीजों वाला यह खाद्य पदार्थ calorie, protein, fat, fibre, calcium, iron, potassium और फोलेट जैसे तत्वों से भरा है। दोस्तों, यदि आपको अपने बालों को सही करना है या त्वचा में चमक लानी है या अपने पाचन को सही करना है या आपके मुंह में छाले हैं या आपको अनिद्रा की बीमारी है या आपको अपने शरीर की हड्डियों को मजबूत बनाना है या फिर आपको जोड़ों का दर्द, कमर का दर्द या किसी भी तरह का कोई भी दर्द है या आप अपने दिमाग को तेज बनाना चाहते हैं या अपने शरीर के रोगों से लड़ने की शक्ति को बढ़ाना चाहते हैं या दिल के रोगों से बचे रहना चाहते हैं और अपने दिल को मजबूत बनाना चाहते हैं, तब आपको khas khas का सेवन जरूर करना चाहिए। अब बताते हैं कि इसका सेवन आपने करना कैसे है। दोस्तों, आपने khas khas को एक चम्मच लेकर रात में एक गिलास पानी में भिगोकर रख देना है और सुबह खाली पेट उस पानी को भी पीना है और उन khas khas को भी चबा चबा कर खा लेना है। इससे भी आपको बहुत अधिक फायदे होंगे। और जो तीसरी चीज इसमें है दोस्तों, वो है दोस्तों बादाम। दोस्तों, बादाम के बारे में तो हम सभी जानते हैं कि बादाम कितने फायदेमंद होते हैं और हमें किन किन बीमारियों से बचाते हैं। दोस्तों, वैसे भी कहा जाता है कि हर रोज सिर्फ चार बादाम खाओ और अपने शरीर को बिल्कुल स्वस्थ बना दो, हर तरह की बीमारी से बचे रहो। क्योंकि दोस्तों, बादाम में अधिक मात्रा में न्यूट्रिशंस और मिनरल पाए जाते हैं, जैसे protein, omega three fatty acid, omega six fatty acid, vitamin E, calcium और फास्फोरस। तो आप समझ सकते हैं कि यदि आप बादाम का सेवन हर रोज करते हैं तो इससे आपके शरीर को कितने चमत्कारिक फायदे होंगे। आपकी त्वचा हमेशा जमा बनी रहेगी। डायबिटीज वालों के लिए भी ये शुगर को कंट्रोल करने का काम करते हैं, आपको हार्ट ब्लॉकेज से बचाते हैं, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल रखते हैं, पेट के रोगों का इलाज है, आपके शरीर में ताकत को भर देते हैं। अब आपने इनका सेवन कैसे करना है? आपने शाम के समय चार बादाम लेकर उनको एक कटोरी पानी में या एक गिलास पानी में भिगो देना है और सुबह खाली पेट आपने उन बादामों को छील कर उनका सेवन करना है। छिले हुए बादामों को ही आपने खाना है। अब जो अगली चीज है वो है दोस्तों भीगे हुए चने। दोस्तों, चने इनको गरीबों का बादाम कहा जाता है, क्योंकि गरीब लोग बादाम का सेवन तो नहीं कर सकते, लेकिन चनों का सेवन तो कर ही सकते हैं। और यदि आप भी भीगे हुए चनों का सेवन करते हैं तो इससे आपको चमत्कारिक फायदे देखने को मिलेंगे। इससे आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल होगा, आपका डाइजेशन अच्छा बना रहेगा, ये आपके वजन को कंट्रोल करते हैं, कैंसर रोग से आपको बचाते हैं, आंखों की रोशनी को बढ़ाते हैं, खून की कमी को दूर करते हैं। और दोस्तों, यदि प्रेग्नेंट महिलाएं इनका सेवन करती हैं तो उनके जो बच्चे हैं वो हष्ट पुष्ट पैदा होते हैं, उनका दिमाग तेज होता है। ये आपके बालों को भी मजबूत बनाते हैं। अब आपने इनका सेवन कैसे करना है? आपने इनका सेवन करना है एक चम्मच चने लेकर या एक मुट्ठी चने भी आप ले सकते हैं, और रात को भिगो देने हैं एक गिलास पानी में, और सुबह आपने उस पानी को भी पीना है और इन चनों को चबा चबा कर खा लेना है। और दोस्तों, यदि आप जिम जाते हैं या फिर आप खिलाड़ी हैं तब तो आपको इनका सेवन करना ही करना चाहिए, क्योंकि आपके लिए तो एक वरदान की तरह काम करेंगे। अब जो इसमें अगली चीज है दोस्तों, वो है methi dana. दोस्तों, methi dana डायबिटीज वाले लोगों के लिए वरदान है, उनके शुगर लेवल को कंट्रोल करता है और आपको बहुत तरह की रोगों से बचाता है, आपकी बालों को चमकदार बनाता है, आपको जोड़ों के दर्द, गठिया के दर्द और कमर के दर्द से बचा कर रखता है। methi dana बहुत अधिक चमत्कारिक है। और दोस्तों, जितनी उम्र आपकी है उतने दाने मेथी के लेकर आपने रात में एक गिलास पानी में भिगोने हैं और उसको सुबह खाली पेट आपने उस पानी को भी पी लेना है और आपने उस मेथी को भी चबा चबा कर खाना है। और यदि आपको डायबिटीज की बीमारी है तब आपने इसमें आधा चम्मच कलौंजी भी डाल देनी है और उसको भी भिगो कर आपने खाना है। और दोस्तों, यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे आप हमेशा बिल्कुल स्वस्थ बने रहेंगे। अब मैं आपको बताता हूं कि मैं सेवन कैसे करता हूं। दोस्तों, मैं इस तरीके से सेवन करता हूं, जैसे सबसे पहले एक वीक मैं लेता हूं अलसी, रात को भिगोकर सुबह खा ली। अगले हफ्ते में मैं मेथी दाने का सेवन करता हूं, उससे अगले हफ्ते में मैं khas khas का सेवन करता हूं, उससे अगले वीक में मैं चने का सेवन करता हूं, उससे अगले वीक में मैं बादाम का सेवन करता हूं। यानी आप इनको एक वीक लगातार लें। जैसे आप अलसी ले रहे हैं खाली पेट तो उसको, यानी कि ये पांचों को एक साथ मत लें, एक एक चीज का आपने सेवन करना है। जैसे आप अलसी ले रहे हैं तो एक वीक लगातार अलसी को आप लें, फिर अगले वीक आप बादाम ले सकते हैं, यानी कि उस चीज को चेंज कर दें, बादाम लें। फिर अगले वीक में आप जैसे चने ले लें, उसके अगले वीक में आप khas khas का सेवन कर लें। khas khas को आप अगर ऐसे नहीं पी सकते दूध में उबाल कर पी सकते हैं, उसके लिए हमने बहुत सारी वीडियो बनाई है। जैसे आप हर वीक चेंज करें, इसके साथ में आप किशमिश का सेवन भी कर सकते हैं, वो भी एक रामबाण औषधि है। तो दोस्तों, आप इस तरीके से यदि आप सेवन करेंगे तब आपका शरीर बिल्कुल निरोगी बन जाएगा और आप हर तरह की बीमारी से बचे रहेंगे। तो दोस्तों, यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आती रहे। धन्यवाद दोस्तों।